देश के प्रधानमंत्री के तौर पर तीसरी दफा narendra modi ने जिम्मेदारी संभाल ली है और जिम्मेदारी संभालते ही, कार्यभार संभालते ही जो पहला फैसला उन्होंने लिया, जो पहली जिम्मेदारी निभाई, वो थी किसान निधि के तहत किसानों को तीन किश्त में जाने वाले राशि के बारे में, और वो राशि अब किसानों तक पहुंच चुकी है। लेकिन सबकी निगाहें हैं उस पोर्टफोलियो को लेकर जो जिम्मेदारी दी जानी है उन इकहत्तर मंत्रियों को जो शपथ ले चुके हैं। अब इसमें कैबिनेट पे सबकी निगाहें हैं क्योंकि इस बार कैबिनेट में सहयोगी भी हैं। सहयोगी में कौन-कौन है? एलजेपी, इसके अलावा जेडीयू और टीडीपी। दो चेहरों को लेकर, दो पार्टियों को लेकर खासकर निगाहें सबकी टिकी हुई है कि किस शर्त पे माने होंगे समर्थन देने के लिए, चाहे वो जेडीयू हो या फिर टीडीपी, क्योंकि दोनों के बारे में कहा जाता है कि हार्ड बार्गेनर है और पहले ही शर्तें पूरी करने के बारे में बातचीत हो गई होगी और तभी रजामंदी दी गई होगी समर्थन देने के लिए। चार पोस्ट ऐसे हैं, चार पोर्टफोलियो ऐसे हैं जिसके बारे में पहले ही हम आपको क्लियर कर दिया और BJP ने भी साफ कर दिया है अपने सहयोगियों के सामने कि ये किसी को नहीं दिया जाना है। वो कौन-कौन से पोस्ट है वो भी मैं आपको बता दूं। रक्षा मंत्रालय, इसके अलावा गृह मंत्रालय, वित्त विभाग और विदेश मंत्रालय, ये चार की पोस्ट जो है जिससे देश चलता है वो BJP के पास रहना है। अब इसके अलावा तीस कैबिनेट मंत्री के लिए जिन चेहरों ने शपथ ली है उनमें सहयोगियों के भी चेहरे हैं तीन, तो उनको क्या जिम्मेदारी दी जा सकती है? क्या उनके पास रेलवे जा सकता है या इसके अलावा कोई विभाग जा सकता है? क्योंकि जेडीयू की तरफ से एक ऐसी इंटरनल चर्चा चली थी और ये कहा जा रहा था कि रेल मंत्री का अनुभव भी रहा है नीतीश कुमार को और बिहार में ट्रेनों की खस्ता हालत है। कुछ ऐसे वीडियोस भी शेयर किए जा रहे थे कि नहीं, रेल मंत्रालय तो हर हाल बिहार के पास आना चाहिए और ये मेहरबानी हुई भी है इस बार बिहार पे। उत्तर प्रदेश जहां पे 80 सीटें हैं वहां 9 मंत्री शपथ लेते हैं और बिहार में 40 सीटें हैं, यानी आधी सीटें, लेकिन वहां से 8 मंत्री शपथ लेते हैं। उस 8 मंत्री में जातीय समीकरण बहुत बेहतरीन तरीके से बिठाया गया है। तो इसको देखकर आप कह सकते हैं कि जिन तीन चेहरों ने, दो चेहरों ने, एक एलजेपी की तरफ से और एक जेडीयू की तरफ से बिहार के लिहाज से जो कैबिनेट के लिए शपथ ली है उसमें कुछ की पोस्ट इन्हें दिए जा सकते हैं। वो क्या होगा इसके लिए सभी को इंतजार है। अब हम आते हैं टीडीपी पे। टीडीपी को लेकर भी ऐसी कयासबाजी चल रही है कि टीडीपी को भी कुछ ऐसे ही की पोस्ट चाहिए जिसकी वजह से बहुत वक्त लग रहा है, क्योंकि तुलना की जा रही है 2014 और 2019 को लेकर, क्योंकि इन दो टर्म में हमने पोर्टफोलियो को लेकर इतना इंतजार नहीं किया, सबका सस्पेंस बहुत जल्दी खत्म हो चुका था मंत्री पद की शपथ लेने के साथ ही अगले दिन। लेकिन अभी आधा दिन आज का भी गुजर गया, लेकिन इस वक्त तक भी पोर्टफोलियो के बारे में कोई जानकारी किसी के पास नहीं है। अभी तक जो भी है कयासबाजी है कि इसको ये मिल सकता है। तो मैं सहयोगियों के लिहाज से बात कर रही थी, हालांकि इसमें बहुत सारे ऐसे प्रदेश हैं जो चुनावी प्रदेश हैं, महाराष्ट्र है, इसके अलावा झारखंड है, बिहार में अगले साल विधानसभा चुनाव है, लेकिन इस बार जो भी फैसले लिए जा रहे हैं, चाहे वो मंत्रिमंडल विस्तार की बात हो, चेहरों को जगह देने की बात हो, जातीय समीकरण साधने की बात हो, उन सब में इसकी छाप देखने को मिल रही है। झारखंड से भी दो चेहरों ने शपथ लिया है और उन दो चेहरों को क्या जिम्मेदारी दी जा सकती है, क्योंकि साल के आखिर में वहां भी चुनाव है। महाराष्ट्र को लेकर भी यही स्थिति है, वो तो सीटों के लिहाज से बड़ा प्रदेश है, तो वहां क्या साधने की कोशिश होगी। ये सब मंत्रणा इसीलिए जारी है कि राज्यवार स्थिति देखी जाए और उसके बाद जिस राज्य से जितना फायदा हुआ उसकी भागीदारी उतनी ही होने जा रही है। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि किस राज्य में सीटों की संख्या कितनी है। जिसने 2024 के चुनाव में बहुत बेहतर प्रदर्शन किया है या जिन सहयोगियों की वजह से ये सरकार पांच साल तक स्थिर रहने वाली है, उनको आने वाले वक्त में पोर्टफोलियो भी उसी तरीके से दिया जाना है और शायद वक्त इसीलिए लग भी रहा है। हालांकि जो बॉडी लैंग्वेज है टीडीपी का या जेडीयू का या एलजेपी का, इन सभी का कहना है कि हमारी तरफ से कोई शर्त नहीं है, लेकिन राजनीति करने वाले शर्तें ज़रूर थोपते हैं, बातचीत ज़रूर होती है और इसके लिए पहले ही सारी बातें मान ली गई होगी, सारे मान मनोबल हो गए होंगे और तभी स्मूथ दिखाने की सब कुछ कोशिश हो रही है। तो थोड़ा इंतजार कीजिए, जल्द ही इस रहस्य से भी, इस सस्पेंस से भी पर्दा खत्म हो जाना है कि कौन होगा कौन मंत्री।